की, जहां पर तमाम जो बिहार की विभूतियां रही हैं उनकी तस्वीरें लगी हुई हैं। ये कैंप कार्यालय है मुकेश सहनी का। जितन ये यहाँ पर देखिए जितने सारे विभूति रहे हैं बिहार के तमाम उनकी तस्वीरें हैं। फूलन देवी की बड़ी सी तस्वीर है। मेरे साथ विकासशील इंसान पार्टी के जो संरक्षक हैं मुकेश सहनी वो मौजूद हैं। मेरा पहला सवाल मुकेश जी कि अब आप महागठबंधन के हिस्सा हैं, लगातार चौपड़ से तेजस्वी के साथ सभा कर रहे हैं, आज प्रधानमंत्री भी नवादा में हैं, आपकी भी है सभा है, तो कैसे देख रहे हैं?
निश्चित तौर पे माननीय प्रधानमंत्री जी देश के प्रधानमंत्री हैं और बिहार आए तो उसको स्वागत है, बिहार के लोग स्वागत करेंगे और बिहार के हर एक नागरिक सवाल करेंगे कि भाई 10 साल से आप देश में के प्रधानमंत्री हैं और बिहार में पिछली बार 40 में से उनचालीस सीट जिता के दिए, आप बताइए कि बिहार का क्या भला हुआ। बिहार में का युवा जो है दूसरे प्रदेश में जाके रोजगार के लिए भटक रहा है, उनको अपने प्रदेश में रोजगार नहीं मिल रहा है। आपने कितना फैक्ट्री खुलवा दिया, एक भी फैक्ट्री अगर खुलवा दिया तो उसका नाम बताइए कि कहाँ पे आपने खुलवाया है। आप तो कह रहे हैं कि देश विकसित हो रहा है, लेकिन मुझे एक बता दीजिए कि बिहार में एक भी फैक्ट्री नहीं खुला तो कैसे देश हमारा विकसित होगा। तो अपने पार्टी के प्रचार करने के लिए आ रहे हैं। आज हजारों समस्या है इस समाज में, बिहार में, खास करके निषाद समाज से आपने चार चार बार वादा किया कि हम रिजर्वेशन करेंगे और अभी भी आपने दिसंबर महीना में भी पिछले साल आपने वादा किया था कि हम रिजर्वेशन करेंगे और शीतकालीन सत्र में हम इस बा, बात को लाएंगे पटल पे, लेकिन आपने क्या किया? तो जिनका भी जो भी समस्या है वो समस्या को एड्रेस नहीं कर रहे हैं। हाँ, उनके नज़र में पाँच किलो चावल जो है गांव में लोगों को, गरीब को दे रहे हैं, वो जो चावल कह सकते कि बड़े लोग अच्छे लोग नहीं खा सकते, ऐसे चावल गांव में पाँच किलो बांट के लगता है कि यही पाँच किलो चावल जो है एक इंसान की ज़िंदगी में विकास है। तो मुझे लगता है कि ये पाँच किलो चावल ज़िंदगी में किसी भी व्यक्ति के लिए विकास नहीं है। उनके ज़िंदगी में विकास होगा जब उनके बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे, जब उनके बच्चे को सब सबको भी समस्या होगा तो उसको अच्छे हॉस्पिटल में इलाज करा सकते हैं, अच्छा कपड़ा पहन सकते हो, अच्छे जगह उनके बच्चे नौकरी कर सकते हैं, सर उठा के जी सकते हैं, दूसरे प्रदेश में भी जाएंगे घूमने के लिए, ना है कि वहाँ पे मजदूर बन के जाएंगे, तब जाके हमारा देश विकसित होगा। तो कहीं ना कहीं ठीक है, मोदी जी अभी प्रचार कर रहे हैं, ठीक है, दो सौ चार सौ पार का नारा दिए हैं, लेकिन मुझे लगता है कि दो सौ भी नहीं पहुंच पाएंगे। और हम लोग भी लड़ाई लड़ रहे हैं। हमें सबसे बड़ी खुशी इस बात का है कि देश में जो सरकार है वो कहीं ना कहीं हिटलर के रास्ते पे चल रहे हैं। आप बताइए ना, हमारे देश में लोकतंत्र है, ये राजतंत्र है। आज मोदी जी के नेतृत्व में राजतंत्र हो चुका है। अटल जी के समय में या नेहरू जी के समय में, हर समय में ऐसा हमारा देश जो था वो लोकतंत्र था। आज हमारे चुने हुए मुख्यमंत्री को, दो दो मुख्यमंत्री को जेल में डाल दिया गया। आप देखिए कि किस तरीके से बॉन्ड के ऊपर किस तरीके से आ, सरकार ने किस तरीके से
जी, बॉन्ड बॉन्ड पर ही आ रहा हूँ, बॉन्ड पर ही आ रहा हूँ। मेरा दूसरा सवाल है कि मुकेश सहनी खगड़िया चुनाव लड़ रहे थे, इस बार तीन सीटें आपके पाले में हैं, तो आप लड़ कहां से रहे हैं? दर्शक ये जानना चाहते हैं।
देखिए, मेरा सिर्फ चुनाव हमें लड़ना ही मेरा मकसद नहीं था, हमारा मकसद था समाज का समस्या को दूर करना और इसके लिए मैं बिहार में आंदोलन करते करते हमारी पॉलिटिकल पार्टी बना है और पॉलिटिकल पार्टी है तो निश्चित तौर पे उस जगह पे पहुंचेंगे जहां पे आ, बाकी राजनेता वहां पहुंचे और अपना जो भी समाज का समस्या है वो एड्रेस करते, तो उस जगह पे निश्चित तौर पे हमें पहुंचना है। पार्टी बनी हुई है, पार्टी कोर कमेटी में बात रखा गया है, कुछ इस पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं कि हम चुनाव लड़े या ना लड़े, क्योंकि हमें राज्य की राजनीति करना है, क्योंकि कभी भी राज्य में स्टेट का इलेक्शन हो सकता है तो हमें राज्य के लिए तैयार रहना है। और रहा कि इस समय में हमारे फर्स्ट प्रायोरिटी है कि एक एक निषाद का वोट हम जिस गठबंधन में वहाँ पे पहुँचे, हमारे विचारधारा के लोग वहाँ पे पहुँचे और मैक्सिमम सीट जीतने की बात है। हाँ, तीनों सीट है, पार्टी उस पर नज़र रखी हुई है और उस पर मजबूती से अच्छे कैंडिडेट को हम लोग चयन करेंगे जो चुनाव जीत सके। और ज़रूरी पड़े तो मैं खुद स्वयं भी लड़ूंगा, अगर हमें लगता है कि हमारे सहयोगी अगर वहाँ लड़के चुनाव जीत सकते तो भी लड़ेंगे। अभी जहाँ तक मुझे खुद को लड़ने का अभी ऐसा हमने मन नहीं बनाया। सिर्फ अपने लिए हम राजनीति नहीं कर रहे, हम अपने लोगों के लिए राजनीति कर रहे हैं। भाजपा भी एक सीट का ऑफर किया ही था कि आप लड़ लीजिए, लेकिन हमें वो नहीं करना है, हमें हमारी जो समस्या है उसको दूर कराना है। हमने पूरे बिहार में हाथ में गंगा जल लेके संकल्प लिया था कि आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं, या गठबंधन नहीं तो वोट नहीं, उस नारा के साथ निकले थे और बगैर आरक्षण लिए हुए हम किसी दूसरे, खास करके एनडीए से तो गठबंधन कर ही नहीं सकते थे और हमने वहाँ नहीं किया। उसके बाद हमारे इंडिया गठबंधन में हमने गठबंधन किया है। हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है कि हमारे जितने भी वोट है, हमारे लोग हैं, वो सब महागठबंधन इंडिया गठबंधन के साथ है। ज़्यादा से ज़्यादा सीट कैसे हम लोग 40 सीट जीते उसके लिए प्रयास करना है।
भारतीय जनता पार्टी कह ये रही है कि उनके पास हरी साहनी है, जेडीयू के पास मदन साहनी है, दो साहनी वहां ऑलरेडी हैं और दोनों मंत्री हैं।
नहीं, निश्चित तौर पे वो हमारे समाज का भाई है, बेटा है और वहाँ पे काम कर रहे हैं, उनके बारे में ज़्यादा टिप्पणी नहीं करना है। वो टिकट मांगने वाले लोग हैं, हम टिकट बांटने वाले लोग हैं और हमने जो मसाल जलाया है उसी से जन्म लिए हैं हरी सहनी या मदन सहनी जी, उसी का देन है, नहीं तो उससे पहले कभी कहीं नहीं थे। तो ये सब बिहार के हर जनता जान रहे हैं, हर एक नागरिक जान रहे हैं कि जो निषाद क्रांति का मसाल हमने जलाया उसी का देन आज बिहार में विधायक हो, मंत्री हो या जो भी पदाधिकारी है बड़े ऊंचे लेवल पे, खासकर राजनीति में, वो vip पार्टी का देन है। तो समाज का बेटा वो भी काम करे, उनको वो अंदर आत्मा से हमारे साथ है।
दो सवाल और लूंगा, एक बॉन्ड पे भी आऊंगा। सवाल ये है कि मुकेश सहनी की पार्टी अब क्या विधानसभा को लक्ष्य में लेके चल रही है कि अगला विधानसभा भी स्टेट में हो सकता है, मुकेश सहनी उसकी तैयारी कर रहे हैं, फिलहाल लोकसभा लड़ने का मन नहीं बनाया है?
हाँ, मेरा मेन टारगेट है कि मैक्सिमम सीट कैसे 2024 में जीता जाए और हम अगर फ्री रहेंगे तो मैक्सिमम सीट हम कैसे जीतेंगे, प्रचार करेंगे। अगर हम चुनाव में फंसेंगे तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा समस्या होगा, फिलहाल उस पर हम डिसीजन अभी नहीं लिए हैं। और स्टेट इलेक्शन का हमारी तैयारी है। हमें भी पता है कि जैसे बिहार का चुनाव खत्म होगा उसे नीतीश जी को रिटायरमेंट लेना पड़ेगा और लेंगे, अपने मन से लेंगे या ज़बरदस्ती लेंगे, उस समय आप लोगों के बीच में बताया जाएगा। और हम स्टेट इलेक्शन के लिए तैयार हैं और जब भी, भी स्टेट इलेक्शन होगा उसके लिए हम लोग रेडी हैं।
हाँ, नीतीश जी का नाम आपने खुद लिया तो एक सवाल याद आ गया। मेरे पिछले इंटरव्यू में आपने नीतीश कुमार को गांधी बता दिया था, अब कहाँ?
नहीं, निश्चित तौर पे कुछ वो उन्होंने काम जो किया था उसके लिए हम कह सकते हैं कि वो गांधी थे, गांधी का रूप थे, मतलब सेकंड गांधी हम, हमने कहा था। और आज भी अभिभावक है, बिहार में लंबे समय से बिहार के मुख्यमंत्री रहे, बिहार का बेटा है, उस पर भी टिप्पणी हमें ज़्यादा करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अंतिम समय में जो उनको नहीं करना चाहिए वो उन्होंने काम किया। जैसे महात्मा गांधी जी को नाथूराम गोडसे ने गोली मार दिया था, तो वो भी अच्छे इंसान थे, देश के लिए काम कर रहे थे, लेकिन अंतिम समय में उन्होंने इस तरीके से किया जो देश आज उनको गोडसे को एक्सेप्ट नहीं कर रहा। उसी तरीके से नीतीश कुमार जी जो बिहार में जेपी जो आंदोलन चला था बिहार से और एक बड़ा आंदोलन हुआ था देश में, वही का अगुवाई कर रहे थे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी। और मुझे लग रहा था कि उन्हीं का जेपी का जो हमारे बिहार से जो जेपी का आंदोलन उठा था वो फिर से दोबारा जेपी वाला आंदोलन फिर से उठेगा और कहीं ना कहीं जो देश में तानाशाह है उनको ख़त्म करेंगे। और फिर ऐसा होता है कि आप तो हथियार डाल देना वहाँ तक समझ जाना, आप उन्हीं से जाके मिल गए जिनसे लड़ना था, उन्हीं के शरण में चले गए। तो मुझे लगता है कि फिर ऐसे जगह पे जाके उनको सेकंड गांधी बोलना अच्छा नहीं है। बाकी रहा कि बिहार का बेटा है, लंबे समय से बिहार के मुख्यमंत्री रहे, अभिभावक है, और मैं तो कहूँगा कि अभी भी समय है, <laughs> इतना बार जब आप पलट गए हैं, एक बार और पलट जाइए बीच चुनाव में और महागठबंधन का आशीर्वाद दीजिए। और आप अंतिम समय है आपकी राजनीतिक पारी का, और आप के नेतृत्व में देश में बदलाव हो और जो आपका सपना था वो पूरा हो।
एक आखिरी सवाल, इसके बाद वाइंड अप कर दूंगा। आखिरी सवाल यह है कि तेजस्वी ने भी 10 सवाल ट्वीट किए हैं, चुनावी बॉन्ड का सवाल ट्वीट किया है, कहा है कि नारंगी कलर के वॉशिंग मशीन में नहा लेने की बात कही है, इंस्टीट्यूशनल ऑर्गेनाइजेशन के दुरुपयोग की बात कही है। आप तेजस्वी के ट्वीट्स को कैसे देखते हैं?
नहीं, निश्चित तौर पे सही है। कोई आके भाजपा, भारतीय जनता पार्टी के, भाजपा के कोई नेता आके बता दे तो सही कि ये गलत ट्वीट है। बताइए ना, देश में ऐसा कभी हुआ, करप्शन का लेवल ऐसा हुआ कि आप ईडी का नोटिस भेज दीजिए और वहाँ जब आपको बॉन्ड मिल जाएगा, करोड़ों करोड़ रुपया मिल जाएगा, आप ईडी का समन जो है वो आप वापस कर लीजिएगा। आप किसी को काम के बदले में उस कंपनी से, जिस कंपनी को काम दे रहे हैं उस कंपनी को आप बॉन्ड लीजिएगा उस कंपनी से, ऐसा कभी आपने देखा सुना है? और वो भी गोपनीयता के तहत। तो ये तो टेबल के नीचे गांव लेवल पे होता है, सीओ बीडीओ जो होता है जबरदस्ती किसी के घर को नोटिस दे देता है और फिर वो परेशान होता है, उनके पास जाता है, दस हज़ार पाँच हज़ार रुपया देता है, उसके बाद उसका रिलीज रिलीफ होता है। तो ये काम देश के प्रधानमंत्री कर रहे हैं, ये सही है क्या? आप बताइए ना कि आप चुनाव आयोग से लेकर तमाम ऐसे चीज़ को अपने कंट्रोल में कर लिए हैं, अपने तरीके से चला रहे हैं। बिहार में, देश में 927 पार्टी को रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया। हमारी पार्टी के भी पीछे पड़ा हुआ था कि रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने के लिए, हमने उसके पीछे लगा और मजबूती से उस पर हमने काम किया।
जो काम हमने पेपर जमा कर दिया था 2019 में, वो पेपर अभी हमें मांगा गया। उसके बावजूद भी हमने कैसे करके हमारी अपनी पार्टी को बचाया है।
आप आप आप
हमारे चुनाव चिन्ह जो है दूसरे को अलॉट कर दिया गया। हमारे पास सारा सबूत है।
आपको आता हूं।
आने वाले समय में हम चुनाव के बाद हम लीगल की ओर मूव करेंगे और इसके लिए भी बड़ा आंदोलन करेंगे कि इस तरीके से तानाशाह नहीं होगा, जो खास करके हमारे संवैधानिक संस्था है उनके साथ इस तरीके से खिलवाड़ नहीं होना चाहिए।
रा, राहुल राहुल वाइंड अप करूं, एक सवाल और मेरे जहन में रह गया कि मुकेश सहनी का एन वक्त पे चुनाव चिन्ह बदल गया है, अब नया चुनाव चिन्ह लेडीज पर्स आ गया, कितना मुश्किल है ये जनता तक पहुंचाना?
नहीं, बहुत ज़्यादा आज के समय में बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तीन लोकसभा पे ही हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं और तीन लोकसभा पे हर बूथ पे हमारे कार्यकर्ता है और वहाँ पे निश्चित तौर पे हम लोग सोशल मीडिया का समय है, एक बार हम अगर फेसबुक के जरिए बूस्ट कर देते हैं तो हर एक मोबाइल पे पहुँच जाता है और प्रचार प्रसार थोड़ा तेजी करेंगे। और चुनाव चिन्ह तो प्रचार हो रहा है, अभी हमारे पास जो चुनाव छठे फेज में हमारी दो सीट है तो उसमें काफ़ी पर्याप्त समय भी है, तो घर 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 गाँव गाँव हैंडबिल के जरिए बता दिया जाएगा। निर्दलीय भी चुनाव चिन्ह तो पहुंचा ही देते हैं अपने चुनाव लड़ने के समय में, तो हमारे पास तो डेढ़ महीना का अभी भी समय है और वो बहुत बड़ा हमारे लिए चुनौती है क्योंकि हम लोग गठबंधन से लड़ रहे हैं, तो हर बूथ पर ऐसा कोई बूथ नहीं है कि वहाँ पे गठबंधन के लोग नहीं हैं, तो नहीं है। लेकिन हाँ, थोड़ी सी तो है कि हमारे जो नाव था जिस पे हम श्री राम भगवान को पार लगाए थे, वो चुनाव चिन्ह कहीं ना कहीं वो दूसरे जगह अलॉट कर दिया। उसके लिए भी हम कानूनी प्रक्रिया करेंगे और जो ये विधानसभा चुनाव के बाद सुप्रीम कोर्ट में इसके लेके केस भी चल रहा है, दूसरे पक्ष के लोगों ने किया है। और मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट के जरिए अगर जो भी जजमेंट आएगा तो सारे देश में जितने भी पॉलिटिकल पार्टी है सबके लिए लागू होगा। तो मुझे लगता है कि ये चुनाव के बाद पुनः हमको हमारा सिंबल जो है वापस मिल जाएगा।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। राहुल देखिए, जितना मैं मुकेश सहनी को जानता हूं और इंटरव्यू में जो आपने भी सुना होगा उस आधार पे मैं ये कह सकता हूं कि इस बार मुकेश सहनी चुनाव न लड़कर नहीं लड़कर किंग मेकर की भूमिका में काम करना चाहते हैं और मेर, मेरा यह प्रेडिक्शन है कि इस बार मुकेश सहनी तीनों सीट पर चुनाव लड़वाएंगे, चुनाव लड़वाने की भूमिका में काम करेंगे, न कि लड़ने की भूमिका में काम करेंगे और साथ ही साथ पूरे बिहार में लगातार जनसभाएं करेंगे।
जी।